वेलकम बच्चों, पिछले वीडियो में हमने पूर्णांकों पर गुणन संक्रिया और उनके प्रगुण को सीख लिया था। हमने अभ्यास थ्री को भी सॉल्व कर लिया है। आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं पूर्णांकों में भाग संक्रिया। हमने सीखा कि पूर्णांकों में भाग संक्रिया गुणन संक्रिया का विलोम है, गुणन संक्रिया का विलोम है। बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इजी टॉपिक है बच्चों। साथ ही एक गुणनफल तथ्य के संगत भाग संक्रिया के दो तथ्य मिलते हैं। जब हम कोई गुणा करते हैं तो भाग के दो तथ्य मिलते हैं। जैसे पांच गुणे सात पैंतीस का अर्थ है कि पैंतीस में यदि हम पांच से भाग दें तो भी तो सात आएगा, और यदि पैंतीस में हम सात से भाग दें तो पांच आएगा। यानी दो संख्याओं का अगर हम गुणा कर रहे हैं तो जो गुणनफल आ रहा है उसमें यदि हम एक संख्या से भाग देते हैं तो हमें दूसरी संख्या प्राप्त हो जाती है। इसी तरह से ऋण छह गुणे तीन में बराबर ऋण अठारह, इसके संगत भाग संक्रिया के दो तथ्य मिलेंगे कि ऋण अठारह भागा ऋण छह यानी तीन और ऋण अठारह भागा तीन यानी ऋण छह। अभी मैंने बताया ना कि यदि हम भागफल में एक संख्या से भाग देंगे तो हमें दूसरी संख्या मिलनी चाहिए। तो उपयुक्त उदाहरणों से स्पष्ट है कि जब भाज्य और भाजक दोनों धनात्मक या दोनों ऋणात्मक हैं तो भागफल धनात्मक होगा। जब भाज्य एवं भाजक में एक धनात्मक और दूसरा ऋणात्मक हो तो भागफल ऋणात्मक होगा। ये रूल हमें याद रखना है कि यदि प्लस और प्लस या माइनस और माइनस का हम भाग कर रहे हैं तो आंसर हमेशा क्या आएगा, प्लस। और अगर चिन्ह चेंज है तो आंसर हमेशा क्या आएगा, माइनस। तो आप ऐसे याद कर लीजिए कि अगर समान चिन्हों का भाग हो रहा है तो प्लस आएगा और असमान चिन्ह अगर है भाग में तो आंसर हमेशा माइनस आएगा। ओके, इजी है याद करना। चलिए प्रयास करिए। बीस भागा चार, तो बीस भागा चार हमारा क्या हो जाएगा, बीस में चार से भाग देंगे पांच आ जाएगा। अट्ठाईस भागा सात, सात चौक अट्ठाईस, चार आ जाएगा। ऋण पंद्रह भागा ऋण तीन, अब देखिए सेम से आइन है तो आंसर प्लस में आएगा, तीन पचे पंद्रह, तो आंसर क्या आ जाएगा पांच। इसी तरह से ऋण छत्तीस ऋण नौ, नौ चौक छत्तीस तो चार, और दोनों सेम साइन है तो साइन क्या है हट जाएगा। उपयुक्त उदाहरणों से हम देखते हैं कि यदि भाज्य और भाजक समान चिन्हों अर्थात दोनों धन अथवा दोनों ऋण के हैं तो भागफल धनात्मक होता है। अब प्रयास कीजिए ऋण सोलह भागा चार का मान हमें बताइए, तो ऋण सोलह भागा चार क्या हो जाएगा, ऋण चार। बयालीस भागा ऋण छह क्या हो जाएगा हमारा, ऋण सात। चौवन भागा ऋण नौ क्या हो जाएगा, नौ छक चौवन, ये हो जाएगा हमारा ऋण छह। ऋण अड़तालीस भागा आठ क्या हो जाएगा, ऋण ऋण छह। उपयुक्त उदाहरणों से हमें ज्ञात होता है कि यदि भाज्य और भाजक विपरीत चिन्हों के हों तो भागफल ऋणात्मक होता है। दोनों विपरीत चिन्ह होंगे तो भागफल क्या होगा? ऋणात्मक होगा। अब उदाहरण में हमसे कह रहा है कि मान ज्ञात कीजिए ऋण अड़सठ भागा सत्रह, तो देखिए ऋण अड़सठ भागा सत्रह यानी ऋण अड़सठ बटे सत्रह, सत्रह चौके अड़सठ, तो ऋण चार आंसर हो गया। दूसरा हमसे कह रहा है अठहत्तर भागा ऋण तेरह, तो अठहत्तर भागा ऋण तेरह मतलब अठहत्तर बटा ऋण तेरह, तो आंसर क्या आ गया? ऋण छह। ऋण पचहत्तर भागा ऋण पंद्रह, तो ऋण पचहत्तर बटा ऋण पंद्रह। अब इसको हम किस तरह पढ़ते थे बचपन में कि ऋण से ऋण कट गया, पढ़ते थे ना कि ऋण से ऋण कट गया, तो ऐसे भी आप याद कर सकते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा प्लस पांच, चौसठ गुणे सोलह यानी प्लस चौसठ बटा प्लस सोलह यानी चार। अब हम पढ़ते हैं भाग संक्रिया के प्रगुण। तो भाग को आपने सीख लिया, बहुत इजी है बच्चों, सेम साइन है तो प्लस में आंसर आएगा और अगर आपके विपरीत साइन है तो आंसर माइनस में आएगा। बाकी सेम टू सेम आपको भाग वैसे ही करना है जैसा हमने आपके नेचुरल नंबर्स और होल नंबर्स में सीखा हुआ है। भाग संक्रिया के प्रगुण, छह भागा तीन दो आएगा, दस भागा दो पांच, ऋण आठ भागा चार ऋण दो। यहाँ भागफल दो पांच और ऋण दो पूर्णांक है, लेकिन आठ भागा ऋण तीन सॉरी आठ भागा तीन आठ बटा तीन जो कि पूर्णांक नहीं है, ऋण सात भागा ग्यारह ऋण सात बटा ग्यारह जो कि पूर्णांक नहीं है। तो अतः क्या हुआ कि भाग संक्रिया संवरक नहीं है, पूर्णांकों के लिए भाग संक्रिया संवरक गुण नहीं है। चलिए आगे देखते हैं, शून्येतर पूर्णांक की दशा में तीन भागा तीन एक, ऋण छह भागा ऋण छह एक, ऋण दो भागा ऋण दो एक, यानी किसी शून्येतर पूर्णांक में उसी पूर्णांक से भाग देने पर भागफल सदैव एक होता है। ये हमारा दूसरा प्रगुण है। नेक्स्ट कह रहा है पांच में एक से भाग देंगे तो पांच, ऋण तीन में एक से भाग देंगे तो ऋण तीन, जीरो में एक से भाग देंगे तो जीरो, यानी किसी पूर्णांक में एक से भाग देने पर भागफल वही पूर्णांक होता है। तो यहाँ पर भी हमने तीसरा प्रगुण हमारा है, ठीक है, तीसरा प्रगुण हमारा है कि किसी पूर्णांक में एक से भाग देने पर भागफल वही पूर्णांक होता है। नेक्स्ट हमसे कह रहा है जीरो भागा तीन बराबर जीरो, जीरो भागा ऋण दो बराबर जीरो, जीरो भागा सात बराबर जीरो, यानी पूर्णांक शून्य में किसी शून्येतर पूर्णांक से भाग देने पर भागफल शून्य आता है। अब किसी पूर्णांक में शून्य से भाग परिभाषित नहीं है, इस पर कभी हम डिटेल में चर्चा करेंगे। जब मैंने आपसे कहा था कि एक वीडियो में केवल शून्य पे बनाऊंगी तो उस पे हम शून्य के सारे गुणों पर चर्चा करेंगे बच्चों। यहाँ पर बस आप इतना समझ लीजिए कि किसी पूर्णांक में यदि हम शून्य से भाग देते हैं तो परिभाषित नहीं है, यानी अभी हमें पता नहीं है।
इसके बाद बच्चों नेक्स्ट वीडियो में हमारी मुलाकात होगी अभ्यास थ्री ई के साथ। बड़े ही मज़ेदार तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। और मैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ बच्चों कि आपने मेरे चैनल को इतना आगे बढ़ाया है और आज हम पचास हज़ार से ऊपर की फैमिली हैं और मैं चाहूँगी कि आपका प्यार इसी तरह से मुझे मिलता रहे और हम इसी तरह से पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। बाय बाय बच्चों।